दोस्तों, बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि जो व्यक्ति अपना इतिहास नहीं जानता है, वो कभी अपना इतिहास नहीं बना सकता है। डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का ये वचन आज सत्य हो रहा है। आज विजयदशमी है और विजयदशमी के दिन सम्राट अशोक ने पूरे देश पर विजय प्राप्त कर लिया था और खुद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। आज श्रावस्ती में विशाल जनसैलाब है, जो लोग बुद्ध को मानते हैं, जो लोग युद्ध को नहीं मानते हैं, जो लोग चाहते हैं इस देश में अमन, चैन, शांति रहे, वो लोग आज सम्राट अशोक और तथागत गौतम बुद्ध का व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, जगह जगह पर, यूट्यूब, हर जगह पर वो उनका प्रचार प्रसार कर रहे हैं। सम्राट अशोक की बेटी संघमित्रा बौद्ध भारत से चलकर श्रीलंका तक गई, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। आज प्रधानमंत्री जी आए हैं विदेशी दौरा से और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आज अभी तक शाम हो चुकी है और शाम के बज चुके हैं साढ़े तीन। साढ़े तीन बजे तक अभी भी अशोक विजयदशमी के उपलक्ष्य में एक भी ट्वीट नहीं किया है जो भगवान बुद्ध और सम्राट अशोक के बारे में दर्शाता हो। धम्म विजयदशमी नहीं जो है मना रहे हैं। विदेश जाते हैं तब ये कहते हैं कि हम युद्ध नहीं चाहते, हम बुद्ध की धरती से आते हैं, भारत से आते हैं। तो इसमें प्रधानमंत्री की गलती कुछ नहीं है। मैंने कहा ना, बाबा साहब ने कहा था कि जो व्यक्ति अपना इतिहास नहीं जानता है वो कभी इतिहास अपना बना नहीं सकता है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो आज शाक्य वंश के लोग, मौर्य वंश के लोग, कुशवाहा के लोग, तमाम जो भगवान बुद्ध के वंशज हैं, वो लोग आज बीजेपी में हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोग बीजेपी में हैं। दलित समाज बीजेपी में है। संघमित्रा बौद्ध का आया है ट्वीट स्वामी प्रसाद मौर्य जी के बेटी का, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ट्वीट नहीं आया है। केशव प्रसाद मौर्य का अभी तक ट्वीट नहीं आया है। तो अपने पैरों पर कुल्हाड़ी ये लोग खुद मार रहे हैं। अगर ये लोग तैनात होते, अगर ये लोग अपने पद के साथ साथ अपने इष्ट, अपने गुरु, अपने पूर्वजों के बारे में तैनात होते, तो आज प्रधानमंत्री की हिम्मत नहीं थी कि वो ट्वीट ना करते। तो वो समझते हैं कि ये मेरे इशारे पर पूरा काम हो रहा है, तो उन्हें लिखने की क्या ज़रूरत है। आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी पर ये इल्ज़ाम लगता है कि लखनऊ, दिल्ली जैसे शहरों में पत्थर सजा के रख दिए गए। आप कल्पना नहीं कर सकते, अगर मायावती जी ना आती तो शायद इतिहास आज पन्नों में दफन हो गया होता।
आज कोई नहीं जानता कि छत्रपति शिवाजी महाराज कौन हैं, फूले साहब कौन हैं, पेरियार साहब कौन हैं, ललई सिंह यादव कौन हैं, यहाँ तक कि काशीराम साहब और तमाम जो हमारे महापुरुष थे वो कौन हैं। काशीराम साहब ने इस जो है पूरे मोमेंट को स्टार्ट किया था, लेकिन पूरा कहानी अंबेडकर साहब तक सीमित रहकर ख़त्म हो चुकी थी। ये धन्यवाद देना चाहूँगा मैं मानवर साहब का। मानवर साहब आए और धीरे धीरे इस देश में फिर से अंबेडकर साहब को जिंदा किया, भगवान बुद्ध को जिंदा किया और तमाम लोगों को जो महापुरुष थे हमारे उन सबको आगे किया। इसमें बहुत सारे ओबीसी और बहुत सारे एससी और एसटी और बहुत सारे जो है समान वर्ग के लोग कहेंगे कि इससे पहले क्या भगवान बुद्ध नहीं थे या फिर जो है अंबेडकर साहब आए तभी भगवान बुद्ध आए। तो ये सच्चाई है कि भगवान बुद्ध का अस्तित्व इस देश में समाप्त हो चुका था। अंबेडकर साहब के आने के बाद भगवान बुद्ध आए, फिर अंबेडकर साहब को ही समाप्त कर दिया गया। मानवर काशीराम आए और बहन जी, तमाम लोगों ने पूरे बहुजन समाज के महापुरुषों को फिर से जीवित करने का काम किया। तो मैं पॉइंट की बात ये कर रहा हूँ कि अगर आप बीजेपी में हैं, अगर आप बसपा में हैं, समाजवादी पार्टी में हैं, कांग्रेस में हैं, कहीं पर भी हैं, अगर आप अपने इतिहास को भूल जाते हैं तो आप एकदम कुत्ते के समान हो जाते हैं। आपको भगा दिया जाता है, आपके साथ कुछ भी कर दिया जा सकता है। लेकिन अगर आप अपने इतिहास को जानेंगे, अपने कौम को साथ लेकर चलेंगे, तो आपसे सब कोई डरेगा, क्योंकि उन्हें पता है कि पूरा समाज इनके साथ है। लेकिन जब अपने इतिहास के साथ आप खुद नहीं रहेंगे तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है। तो ऐसे तमाम लोग हमारे हैं जो आज कई पार्टियों में शामिल हैं और वो खुद तथागत गौतम बुद्ध, सम्राट अशोक को नज़रअंदाज कर रहे हैं। इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आज गौरा जी के बारे में लिखा, राम नवमी के बारे में लिखा, दशहरा के बारे में लिखा, दशकंधर के बारे में लिखा, रावण के बारे में लिखा, लेकिन सम्राट अशोक के बारे में नहीं लिखा, क्योंकि उन्हें पता है कि जो हमारे पहले में हैं वो हमारे हैं, हम उनको किसी तरीक़ा से मैनेज कर लेंगे। लेकिन अगर आप अपने समाज को लेकर सचेत हो जाते तो प्रधानमंत्री जी भी ट्वीट करते, योगी आदित्यनाथ जी भी ट्वीट करते, भारतीय जनता पार्टी या तमाम पार्टियों के नेता फटाफट ट्वीट करते, आपका इतिहास आगे चलता जाता चलता जाता। चिराग पासवान जी का बीजेपी में रहते हुए भी उन्होंने आरक्षण वर्गीकरण का विरोध किया सबसे पहले। इतिहास गवाह है, अगर आप अपने इतिहास के प्रति खड़े रहोगे तो आपका नाम इतिहास में जरूर दर्ज किया जाएगा। लोग आज रावण को याद करते हैं रामायण में, लेकिन विभीषण को लोग नहीं याद करते हैं, क्योंकि इतिहास से टकराने वाले को याद किया जाता है। कल्पना आप नहीं कर सकते। प्रधानमंत्री का मैं ट्वीट दोनों दिखाता हूँ, ये दोनों प्रधानमंत्री जी के ट्वीट हैं, आप ट्वीट देख सकते हैं बाकायदा।
इस ट्वीट में लिखा, माँ भारती की सेवा में जीवन पर्याप्त समर्पित रही राजमाता विजया राजे सिंधिया जी को उनकी जन्मदिन जयंती पर सादर नमन। दूसरा लिखते हैं, देशवासियों को विजयदशमी की असीम शुभकामनाएँ। माँ दुर्गा और प्रभु श्री राम के आशीर्वाद से आप सभी को जीवन के हर क्षेत्र में विजयी हासिल हो, यही कामना है। माँ दुर्गा और भगवान श्री राम का नाम लेते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो लिख डाले, लेकिन वो जब विदेश जाते हैं तब वो श्री राम का नाम क्यों नहीं लेते हैं? बस सवाल इतना है। मैं किसी के भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता और ना ही मैं पहुंचा रहा हूं। मुझे पता है इस देश में भारतीय संविधान सबको हर धर्म मानने की इजाज़त देता है। प्रधानमंत्री जी, आप किसी भी धर्म को मानिए, लेकिन आप देश के असीम पद पर बैठे हुए हैं तो आपका दायित्व है कि अगर आप विदेश जाते हैं तो भगवान बुद्ध को याद करते हैं, और अगर भगवान बुद्ध के नाम पर आज त्यौहार हो रहा है तो सबसे पहला कर्तव्य आपका था कि आप भगवान बुद्ध का नाम लेते। एक बड़ी खबर आपको बताते हैं, आज डॉलर के हिसाब से रुपया कमजोर हो गया है। ये इतिहास में पहली बार हुआ है कि डॉलर के हिसाब से रुपया कमजोर हुआ है। कभी साठ बासठ रुपये चलता था एक डॉलर का, पचपन साठ रुपये चलता था एक डॉलर का, लेकिन आज एक डॉलर की कीमत चौरासी रुपये से भी ज़्यादा हो चुकी है। ऑनलाइन कमाने वालों के लिए तो समझ लीजिए खुशखबरी है, लेकिन इस देश की अर्थव्यवस्था सबसे निचले पायदान पर पहुंच चुकी है। देश में भूखमरी के कगार पर देश पहुंच चुका है, 105वें स्थान पर पहुंच चुका है देश, और रुपया कमज़ोर होता जा रहा है, डॉलर महंगा होता जा रहा है। ये इस देश के इकोनॉमिक पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ने वाला है। हालांकि इस देश में महंगाई अब और आने वाली है, इंतजार करने का समय है। न गठबंधन होगा न प्रवक्ता होगा। बसपा की भी खबर लेते हैं हम लोग, न गठबंधन करेंगे किसी से अब, और ना ही इनका प्रवक्ता कोई होगा, और ना ही कोई इनका IT cell होगा, और ना ही कोई इनका कानूनी प्रचारक होगा, क्योंकि लोग इन पर अभद्र और अमर्यादित टिप्पणी करते हैं, गैर जिम्मेदाराना टिप्पणी करते हैं, तो इनका कोई कानून सलाहकार भी नहीं होगा। और ये चुनाव जीतने पूरे नब्बे के नब्बे सीट पर चले हैं हर जगह, आप कल्पना नहीं कर सकते। न गठबंधन होगा, न प्रवक्ता रखेंगे, और ना ही मीडिया टीम रखेंगे, ना ही कोई कानूनी प्रक्रिया की टीम, ना ही मीडिया मैनेजमेंट होगा, ना विरोधियों के नैरेटिव का खंडन होगा। बहन जी घर से निकलेंगी नहीं, नब्बे सीट पर चार रैलियां करेंगी और इल्ज़ाम दूसरों पर लगाएंगी। ये सबसे बड़ी खबर है। तो ये आप तस्वीर भी देख सकते हैं कि इन्होंने लिखा कि मैं बुद्ध की धरती से आता हूँ, मैं बार बार कह रहा हूँ कि युद्ध का युग नहीं है। तो ये सबसे बड़ी खबर है। सोचिए, मुस्लिम परिवार में एक लड़की का शव मिला है, नहीं कर सकते। इस मामले को क्या चंद्रशेखर उठाएंगे या नहीं, ये भी एक सवाल है।
और चंद्रशेखर ही क्या, अखिलेश यादव भी उठाएँ, क्योंकि इन्हें लोग भर भर कर वोट दिए हैं। और कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी को सबसे पहले उठा लेना चाहिए था मुद्दा, क्योंकि राहुल गांधी को सब कुछ जननायक मान करके लोगों ने वोट अपना कर दिया था। तो राहुल गांधी जी, आप इस मामले पर अभी कोई ट्वीट नहीं किए हैं। मुस्लिम परिवार के घर फांसी से लटकती मिली दलित लड़की का शव। सिद्धार्थनगर ज़िले से शोहरतगढ़ के चिल्हिया थाना क्षेत्र के बुकनिहा खालसा गाँव में एक 21 वर्ष के दलित युवती का फांसी से लटकता हुआ शव मिला। मृतक युवती के परिवार वालों का आरोप है कि पड़ोस में रहने वाला मुस्लिम समाज के लोगों ने लड़की को ले जाकर उसकी हत्या कर दी, फांसी के फंदे पर लटका दिया। मामले में पुलिस का कहना है कि लड़की का मुस्लिम युवक के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था, इसीलिए उनके घर जाकर उसने फांसी लगा ली। पीड़ित परिवार के अनुसार पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। साथियों, पुलिस ने तो कार्रवाई शुरू कर दी है, लेकिन आप लोगों ने नोटिस फिर नहीं किया। जितने भी इस महीने में जितने कांड हुए हैं, अगले महीने में अगस्त में, सितंबर में और अक्टूबर में जितने भी कांड हुए हैं, दलित अगर वहां पर पीड़ित है तो उसको प्रेम प्रसंग के साथ क्यों जोड़ दिया जाता है? चाहे फिर मामला बिहार का हो, फिर चाहे मामला जो है यूपी में कई जगह हो चुका है, या फिर चाहे मामला जो है अभी हाथरस वाला मामला था और अभी मामला जो है बात करें अमेठी वाला था, तमाम जगहों का मामला है जो उसको प्रेम प्रसंग के साथ जोड़ दिया जाता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? फिर मैं कहूँगा कि अगर सत्ता की कोई झलक इस देश में ला सकता है तो वो सिर्फ सिर्फ बहुजन समाज पार्टी है, क्योंकि मैंने उसका शासनकाल देखा है। जो ये इस समय कानून व्यवस्था धराशायी है, वो लोग एक बार सोचते थे कि मैं कैसे काम करूं। दोस्तों, आप लोग अपनी राय प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। क्या इतिहास जानने वाले ही इतिहास लिखते हैं या फिर गैर लोग भी इतिहास लिखते हैं? आप लोग की राय प्रतिक्रिया जानना बहुत जरूरी है इस वीडियो में। दोस्तों इतना ही। जय भीम, नमो बुद्धाय।